हेलो दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में हम आपके लिए एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक लाए हैं जो कि आपके सिलेबस से रिलेटेड यानी climate and crops in India. दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे largest crop producing states of India के बारे में। उम्मीद ये रहेगी कि आपको इन क्वेश्चन से आने वाले एग्जाम में हेल्प मिले। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो के एंड में आप लाइक ज़रूर करें और साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, which state of India is the largest producer of rice in 2023। आपको बताना है साल 2023 के लिए इंडिया की सबसे ज़्यादा राइस यानी चावल प्रोड्यूस करने वाली स्टेट कौन सी है। चार ऑप्शन है आपके पास, वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश, पंजाब या फिर आंध्र प्रदेश। शाबाश दोस्तों, अगर आपको आंसर पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में अपना अपना आंसर लिखें। ये जो वीडियो है आपके लिए एक मॉक टेस्ट के तौर भी रहेगी, तो जल्दी जल्दी से अपना अपना आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में लिखें। लार्जेस्ट राइस प्रोड्यूसर इंडिया की कौन सी स्टेट है? तो इसका जो सही आंसर रहेगा दोस्तों वो रहेगा पार्ट ए, वेस्ट बंगाल। दोस्तों अगर हम राइस प्रोड्यूसिंग के लिए क्लाइमेट की बात करें तो दोस्तों राइस जो है ये हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट में ज़्यादा प्रोड्यूस होता है। इसके अलावा अगर हम टेम्परेचर की बात करें तो राइस के लिए जो एवरेज टेम्परेचर चाहिए होता है वो 21 डिग्री से लेकर 27 डिग्री के आसपास रहना चाहिए। इसके अलावा अगर हम सॉइल की बात करें तो दोस्तों याद रखें जो बेस्ट सॉइल रहती है राइस कल्टीवेशन के लिए तो वो क्ले ल्यूम या फिर हैवी क्ले सॉइल रहनी चाहिए जिसका पीएच वैल्यू 6 से 7 होना चाहिए। तो ये बेस्ट सॉइल रहती है राइस की कल्टीवेशन के लिए। दोस्तों अगर हम वर्ल्ड की बात करें तो वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा राइस जो है वो चाइना प्रोड्यूस करता है और दूसरे नंबर पे राइस प्रोड्यूसिंग में आता है इंडिया। हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आप लोग तैयार हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state of India is the largest producer of wheat in 2023। आपको बताना है इंडिया में वो कौन सी स्टेट है जहां पर सबसे ज़्यादा वीट यानी गुंदुम प्रोड्यूस किया जाता है। चार ऑप्शन है आपके पास, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, पंजाब या फिर हरियाणा। शाबाश दोस्तों, आपने अपना आंसर लिखे। इंडिया की कौन सी स्टेट में, कौन सी रियासत में सबसे ज़्यादा वीट प्रोड्यूस किया जाता है इनमें से? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा पार्ट बी, उत्तर प्रदेश। दोस्तों अगर हम आ, दोस्तों अगर हम वीट कल्टीवेशन के लिए क्लाइमेट की बात करें तो वीट के लिए जो आ, अच्छा या सूटेबल क्लाइमेट रहता है वो कूल क्लाइमेट रहता है और इसके साथ मीडियम रेनफॉल भी होनी चाहिए। अगर हम टेम्परेचर की बात करें तो विंटर्स में इसका जो टेम्परेचर है वो 10 से 15 डिग्री होना चाहिए और अगर हम समर्स की बात करें तो इसका टेम्परेचर जो है बीस से लेकर ट्वेंटी सिक्स डिग्री तक रहना चाहिए। अगर हम वीट की ग्रोथ की बात करें तो जो बेस्ट टेम्परेचर है वीट की ग्रोथ के लिए वो 21 डिग्री से लेकर 24 डिग्री के रेंज में रहना चाहिए। दोस्तों अगर हम सॉइल की बात करें वीट के लिए तो वीट के लिए भी जो बेस्ट सॉइल रहती है वो क्ले लोम या फिर loamy soil, well drained soil होनी चाहिए जो इसके लिए अच्छी मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आप लोग तैयार रहें। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state of India is the largest producer of cotton in 2023? आपको बताना है इंडिया में वो कौन सी स्टेट है जो सबसे ज़्यादा कॉटन को प्रोड्यूस करती है। चार ऑप्शन है आपके पास, गुजरात, महाराष्ट्र, तेलंगाना या फिर आंध्र प्रदेश। शाबाश दोस्तों, अपना अपना आंसर लिखें। कॉटन कौन सी स्टेट सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस करती है इंडिया में? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा पार्ट ए, गुजरात। दोस्तों इंडिया में जितनी भी कॉटन प्रोडक्शन होती है उसका तकरीबन 27% अकेले गुजरात ही कंट्रीब्यूट करता है। और अगर हम गुजरात में जो मेजर रीजन्स हैं जहां पर कॉटन की प्रोडक्शन होती है उनमें अमरेली, भावनगर, जूनागढ़ और राजकोट हैं। दोस्तों अगर हम इंडिया में बाकी स्टेट्स की बात करें जहां पर कॉटन की प्रोडक्शन होती है उनमें महाराष्ट्र, तेलंगाना और राजस्थान भी शामिल हैं। दोस्तों अगर हम क्लाइमेट की बात करें तो जो कॉटन है ये एक ट्रॉपिकल क्रॉप है और ये इंडिया में खरीफ क्रॉप है। दोस्तों यहाँ पर ये कहना चाहूँगा कि मैंने खरीफ क्रॉप्स, रबी क्रॉप्स, जैद क्रॉप्स जो मुख्तलिफ़ तरह के पैटर्न्स हैं उन पे एक वीडियो सीरीज़ बनाई है, आप ज़रूर चेक करें। टेम्परेचर की अगर हम बात करें तो जो कॉटन के लिए एवरेज टेम्परेचर है यानी सूटेबल टेम्परेचर है वो 21 डिग्री से लेकर 30 डिग्री के आसपास रहना चाहिए। और अगर हम इसके लिए बेस्ट सॉइल की बात करें तो जो बेस्ट सॉइल है कॉपर को ग्रो, ग्रो करने के लिए वो ब्लैक सॉइल मानी जाती है। इसके अलावा जो ब्लैक सॉइल है ये ज़्यादातर वेस्टर्न और साउदर्न इंडिया में पाई जाती है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ने से पहले आपसे कहना चाहूँगा कि अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर देने के लिए तैयार रहें। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state of India is the largest producer of jute in 2023? आपको बताना है वो इंडिया की कौन सी स्टेट है जो सबसे ज़्यादा जूट को प्रोड्यूस करती है। चार ऑप्शन है आपके पास, असम, बिहार, वेस्ट बंगाल या फिर उड़ीसा। शाबाश दोस्तों, अपना अपना आंसर लिखें। देखते हैं कि आप में से कौन-कौन इसका सही आंसर दे पाता है। Largest jute producing state of India.
तो दोस्तों इसका जो आंसर रहेगा अगेन वो रहेगा पार्ट सी, वेस्ट बंगाल जो है ये इंडिया में सबसे ज़्यादा जूट प्रोड्यूस करने वाली स्टेट है। दोस्तों इंडिया में जितना भी जूट प्रोड्यूस होता है उसका तकरीबन 80% जो है वो वेस्ट बंगाल ही कंट्रीब्यूट करता है। इसके अलावा जो मेजर बाकी स्टेट्स हैं जूट प्रोड्यूस करने वाली उनमें आसाम और बिहार शामिल हैं। अगर हम क्लाइमेट की बात करें जूट प्रोड्यूसिंग के लिए तो जूट जो है ये हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट जो है इसके लिए बेस्ट रहता है। अगर हम टेम्परेचर की बात करें तो दोस्तों जूट के लिए जो एवरेज या फिर सूटेबल टेम्परेचर रहता है इसको ग्रो करने के लिए वो 24 डिग्री से लेकर 35 डिग्री के आसपास रहना चाहिए और यहाँ पर इसके लिए अच्छी खासी रेनफॉल भी होनी चाहिए। हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आप लोग तैयार रहें, देखते हैं कौन-कौन सही आंसर दे पाता है इस वाले क्वेश्चन का। Which of, which state of India is largest producer of sugar cane 2023। आपको बताना है इंडिया की वो कौन सी स्टेट है जहां पर सबसे ज़्यादा शुगर केन को प्रोड्यूस किया जाता है। चार ऑप्शन है आपके पास, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तमिलनाडु या फिर उत्तर प्रदेश। शाबाश दोस्तों, आंसर लिखें इस वाले क्वेश्चन का। अक्सर ये पूछा गया है शुगर केन कहाँ पर सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस किया जाता है। तो इसका जो सही आंसर रहेगा दोस्तों वो रहेगा पार्ट डी, उत्तर प्रदेश। दोस्तों यहाँ पर एक बात ये आपको ज़रूर याद रखनी होगी कि इससे पहले जो लार्जेस्ट स्टेट थी वो महाराष्ट्र थी और कहीं कहीं पर आपको महाराष्ट्र भी मिलेगा, लेकिन ट्वेंटी फर्स्ट मई 2023 को उत्तर प्रदेश जो है ये एक बार फिर से इंडिया की लार्जेस्ट शुगर कैन प्रोड्यूस करने वाली स्टेट बनी। बात करेंगे शुगर के लिए क्लाइमेट, तो दोस्तों याद रखें कि शुगर कैन एक ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल क्रॉप है और इसके लिए हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट होना चाहिए। टेम्परेचर जो इसके लिए सूटेबल रहता है, बेस्ट रहता है, वो 21 डिग्री से लेकर 27 डिग्री के आसपास रहना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंसर देने के लिए आप लोग तैयार रहें। Which state of India is the largest producer of tea in 2023। आपको बताना है इंडिया में सबसे ज़्यादा टी यानी चाय किस स्टेट में प्रोड्यूस की जाती है। चार ऑप्शन है आपके पास, आसाम, वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु या फिर केरला। शाबाश दोस्तों, आंसर लिखें। वैसे ये तो सभी को ही पता ही होगा क्योंकि आ, बहुत टाइम से एक ही स्टेट जो है वो टी प्रोड्यूस करने में आगे रही है, तो फिर भी आप ट्राई करें और आंसर लिखें।
लार्जेस्ट टी प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन सी है? सही इसका आंसर रहेगा पार्ट ए आसाम। दोस्तों ना सिर्फ इंडिया में बल्कि पूरे दुनिया में आसाम जो है ये एक बहुत ही बड़ा इलाका या रीजन माना जाता है चाय को प्रोड्यूस करने में। दोस्तों अब हम बात करते हैं क्लाइमेट की। तो दोस्तों टी यानी चाय जो है ये ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन्स में ग्रो की जाती है, जिसके लिए हॉट और ह्यूमिड क्लाइमेट चाहिए होता है। अगर हम टेम्परेचर की बात करें जो इसके लिए सूटेबल रहता है वो 18 डिग्री से लेकर 30 डिग्री तक रहना चाहिए और जो इसकी ज़मीन है वो वेल ड्रेनेड होनी चाहिए। इसके अलावा fertile acid soil, highland soil जो है इसके लिए बेस्ट रहती है, यानी चाय की कल्टीवेशन के लिए। हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आप लोग तैयार रहें। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which state of India is the largest producer of coffee in 2023। आपको बताना है इंडिया की वो कौन सी स्टेट है जहां पर सबसे ज़्यादा कॉफ़ी को प्रोड्यूस किया जाता है। चार ऑप्शन है आपके पास, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु या फिर आंध्र प्रदेश। शाबाश दोस्तों, आंसर लिखें। इंडिया की वो कौन सी स्टेट है जहां पर सबसे ज़्यादा कॉफ़ी को प्रोड्यूस किया जाता है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा पार्ट ए कर्नाटका। दोस्तों जब हम कॉफ़ी प्रोडक्शन की बात करते हैं तो इंडिया की जितनी भी कॉफ़ी प्रोडक्शन होती है उसका तकरीबन 72.5% अकेले कर्नाटका ही प्रोड्यूस करता है। दोस्तों यहाँ पर आप इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी याद रखेंगे, जो कर्नाटका का चिकमगलूर रीजन है, एरिया है, इसको कॉफ़ी लैंड ऑफ कर्नाटका कहा जाता है। दोस्तों अगर हम क्लाइमेट की बात करें तो कॉफ़ी की प्रोडक्शन के लिए वार्म क्लाइमेट चाहिए, इसके अलावा फर्टाइल सॉइल चाहिए जो कि इसकी प्रोडक्शन को ज़्यादा बेनिफिट पहुंचाता है। तो दोस्तों अभी और भी कुछ क्वेश्चंस हैं इस टॉपिक पे जो कि आपके लिए मैं वीडियो नंबर टू में लाऊंगा। फ़िलहाल आज की ये वीडियो मैं यही करता हूँ एंड। अगर आपको आज की मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक आप ज़रूर करें, इसके अलावा चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों मैं मिलूँगा आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।